क्या आपको भी मेरी तरह वेज lasagna बहुत पसंद है? इटालियन डिशेस खाने का मज़ा ही अलग है ना? तो चलिए ट्राई करते हैं आज ये veg lasagna without lasagna sheets. Welcome to my channel try tested trusted और मैं हूँ आपके साथ आपकी राधा, बनाने जा रही हूँ veg lasagna without lasagna sheets. शुरुआत करते हैं अपनी वेजीज से, जो कि मैंने चॉप करके रख लिए थे। चॉप करते समय वीडियो ऑन करना भूल गई थी, उसके लिए सॉरी। उसे आप अपने वेजीज़ की चॉइस जो है ना, वो आप अपने हिसाब से कुछ भी ले सकते हैं। अब हमारे जो टमाटर है ना, उसे हम रेडी कर लेते हैं, क्योंकि इसमें फोर लेयर्स जाते हैं। एक टोमेटो सॉस का लेयर जाता है, एक वेजीज़ का लेयर, एक ब्रेड का लेयर और एक Pasta का लेयर, और सभी लेयर्स में हम चीज़ यूज़ करेंगे। तो टमाटर को हमने, ताकि वो आसानी से पील ऑफ हो जाए, इसलिए उसे साइड से हमने काट लिया है और उसे बॉईल करके ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है, ताकि इसका जो पील है ना, वो आराम से निकल जाए। अब एक तरफ जब तक हमारा टमाटर ठंडा हो रहा है, हम बनाएंगे हमारा Pasta. ठीक है, Pasta को बॉईल होने में थोड़ा वक्त लगता है, इसलिए सबसे पहले मैंने Pasta से शुरुआत किया है। अब एक पैन में हम Butter ले रहे हैं, उसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा Garlic, उसे हल्का सा सौटे कर लेंगे और उसमें डालेंगे थोड़ा सा चॉप किया हुआ Onion. इसमें क्या है ना, आपको मेन फोर Ingredients लगते हैं। एक Garlic है, Onion है, आपका Oregano, Chilli flakes और जो भी स्पाइसेस हैं थोड़े मोड़े, और सब्जी जो भी आपके मनपसंद है। अब एक तरफ हम Pasta इसलिए बॉईल कर रहे हैं क्योंकि हम Pasta sheets यूज़ नहीं कर रहे हैं। जनरली क्या होता है ना, Pasta sheets ख़रीदने के चक्कर में और मंगाने या बहुत लगता है कि बहुत फंसी है वेज lasagna बनाना, इसलिए हम VEG LASAGNA बनाना नहीं चाहते हैं।
इसमें अब डाल रही हूँ एक गिलास दूध, क्योंकि हम Pasta को पानी में नहीं बॉईल करने वाले हैं, हम इसे दूध में बॉईल करने वाले हैं। और मैदा या cornflour की जगह Pasta का स्टार्च ही इसे थिकनेस दे देगा।
इसमें मैं मैदा या cornflour कुछ भी यूज़ नहीं करने वाली हूँ। अब ये Pasta जब तक हमारा मिल्क में बॉईल हो रहा है तब तक हम चेक कर लेते हैं हमारे टमाटर ठंडे हो गए हैं। अब इसका देखिए पील जो है ना आराम से निकल जा रहा है। पील ऑफ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसमें थोड़ा सा स्मूथ और वेलवेटी टेक्सचर lasagna का होता है, और अगर पील ऑफ पील नहीं करेंगे ना तो क्या होगा ना, उस जब हम लोग पीसेंगे थोड़ा सा दरदरा रह ही जाता है। अब इसको हम ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे। इसका जो पील है ना, वो सीक्रेट बताऊँ, वो स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, तो आप स्किन में भी इस पील ऑफ को लगा सकते हैं। अब ये है क्या, टमाटर का प्यूरी। हमारा एकदम वेलवेटी सा red colour tomato puree ready हो गया है। अब एक तरफ हम अपने Pasta को एक बार चेक कर लेते हैं, क्योंकि बीच-बीच में Pasta को सौटे करना ज़रूरी है क्योंकि नीचे लग जाता है, और चूँकि हम दूध में बॉईल कर रहे हैं और हम मैदा या CORNFLOUR यूज़ नहीं कर रहे हैं तो थोड़ी दूध की क्वांटिटी ज़्यादा इसलिए डाली है तो कि थोड़ा क्रीमी टेक्सचर हो जाए और उसी दूध में ये पक जाए। अब इसमें डाल रहे हैं हमारी सीजनिंग एज़ यूजुअल हमारा chilli flakes, oregano, salt and pepper. ठीक है, इसमें फोर्स आपके स्पाइसेस डलती हैं। बस ये आपको ध्यान रखना है कि आप पहले से थोड़ा सा एक हैंडफुल ऑफ Garlic चॉप करके रख लें, दो या तीन प्याज चॉप करके रख लें, जो कि आपके हर स्टेप में लगेगा। तो उससे क्या होगा ना, आपको बार बार चॉपिंग का झंझट नहीं होगा और एक बार में आपकी चॉपिंग हो जाएगी। अब फटाफट फटाफट आप अपनी लेयरिंग तैयार कर सकते हैं। अब हमारा Pasta ऑलमोस्ट रेडी होने को आ गया है। Pasta बॉयल हुआ है कि नहीं आप उसको चेक कर लीजिएगा हल्का सा। अब इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा चीज़। चीज़ इसलिए डाल रही हूँ ताकि ये Pasta आपस में बाइंड कर जाए। ये खिला खिला थोड़ा सा है ना, तो वो आप चीज़ डालेंगे ना तो बाइंड कर लेगा। और Pasta की खासियत यह है कि जब तक जब तक वो ठंडा होते जाएगा ना तो वो अपने आप गाढ़ा होते जाता है, अपने ही स्टार्च से वो सॉलिडिफाई हो जाएगा। क्योंकि Pasta SHEETS यूज़ नहीं कर रहे हैं इसलिए हम Pasta बना रहे हैं। इसमें भी आपने देखा मैंने वाइट सॉस यूज़ नहीं किया है। अब बढ़ते हैं सेकेंड लेयर की ओर, जो कि हमारा ब्रेड का होगा, उससे हम स्लाइस कर लेंगे। थिन थिन बेल लेंगे, थोड़ा हल्का हल्का, ज़्यादा ज़ोर लगा के कोई बेलने की ज़रूरत नहीं है, हल्का हल्का बेल लेंगे ताकि क्या होगा ना, वो मोटा मोटा नहीं दिखेगा, एक शीट्स की तरह दिखेगा, जो कि हमारे Pasta SHEETS की जो कमी है ना उसको पूरा कर देगा। क्योंकि इसमें लेयर्स जाते हैं इसलिए हमें ये शीट्स बनाने पड़ रहे हैं ब्रेड से। अब मैंने ब्राउन ब्रेड यूज़ किया है। अब उसी पैन में मैं Butter फिर से डाल रही हूँ, फिर से वही हमारा जो Garlic मेन इंग्रेडिएंट और जो हमारा प्याज, ये हमारी बेसिक आपकी जो रहे लगेगी स्पाइसेस, ये आपने डाल ली। अब हम बनाएँगे हमारा टोमेटो सॉस, जो कि बहुत ज़रूरी है टोमेटो सॉस। इसका जो रेड कलर, जो पिंकिश रेड कलर आता है ना, वो टोमेटो सॉस से ही आता है, क्योंकि जो भी हम लेयरिंग करेंगे ना उससे हर लेयर के बीच में हमें ये टोमेटो सॉस डालना है। तो सारे फ्लेवर्स ऑलमोस्ट ये टोमेटो सॉस बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसका जो धीरे धीरे आप देखिएगा कलर भी चेंज होते जाएगा और थोड़ा ये प्याज और Garlic का फ्लेवर ये एब्जॉर्ब कर लेगा। अब इसमें भी हम डालेंगे वही Salt, pepper, Oregano और Chilli flakes, मोन फोर मेन थिंग, ओके। अब इसमें थोड़ा सा रेड चिली पाउडर भी डालेंगे क्योंकि थोड़ा सा स्पाइस भी चाहिए। अभी हमारी हर लेयर क्या है ना, थोड़ी सी सॉफ्ट टेस्ट ली हुई है, तो थोड़ा हल्का तीखापन डालने के लिए थोड़ा सा रेड चिली पाउडर डाल सकते हैं, चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ डाला है। अब ये हमारी टोमेटो सॉस ऑलमोस्ट रेडी है बनने के लिए। थोड़ा सा इसे हम बॉईल करेंगे और इसमें भी हम जब ये टोमेटो सॉस हमारा रेडी होने लगे ना, तो इसमें भी हम डालेंगे थोड़ा सा चीज़।
इसमें क्या है कि सभी लेयर्स में आप चीज़ जब डालेंगे ना तो ये एक दूसरे को बाइंड कर लेगा और जब ये पकेगा ना तो एक सब सारी चीज़ जब गर्म होएगी तो आपको ऊपर से खाली चीज़ी चीज़ी एकदम लगेगा और VEG LASAGNA अपने आप में एक कंप्लीट dish है। आपको उसके साथ रोटी या ब्रेड लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमने हर लेयर में ब्रेड यूज़ कर ही लिया है। अब फिर से हम हमारी दूसरी लेयर बनाने जा रहे हैं। अब इसके लिए फिर से Butter ऐड करेंगे, फिर से Garlic डालेंगे, फिर से Onion चॉप किया हुआ डालेंगे। अब हम इसे भी सौटे कर लेंगे बढ़िया से, ज़्यादा सौटे नहीं करना है। एज़ यूजुअल इसमें कुकिंग टाइम ज़्यादा नहीं है, बस प्रिपरेशन टाइम थोड़ा टेन मिनट्स लगता है, लेकिन टेस्ट के आगे ये प्रिपरेशन टाइम कुछ भी नहीं है। आप यकीन मानिए, आप एक बार आप ट्राई कर लोगे ना तो आपको ये लगेगा ही नहीं कि मैंने इतना ऑथेंटिक dish इतनी मिनटों में बना लिया और वो भी इतना टेस्टी। मैंने अपने जो वेजीज़ लिए हैं ना वो अपने चॉइस के हिसाब से लिए हैं। अब यहाँ स्वीट कॉर्न मैंने डाला है, स्वीट कॉर्न हल्के बॉईल किए हुए डाले हैं और जो ब्रोकली है वो थोड़ी कच्ची है, क्योंकि कुकिंग टाइम सबका अलग रहता है, इसलिए आप चेक कर लें जो भी आप वेजीज़ लेना तो उसका कुकिंग टाइम के अनुसार आप उसे बॉईल करके या रॉ जैसे डालना है डालें, क्योंकि कैप्सिकम आप बॉईल करके डालने की ज़रूरत नहीं है, ब्रोकली बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप गाजर यूज़ कर रहे हैं या बीन्स यूज़ कर रहे हैं तो उसे हल्का ब्लांच करके डालें, ठीक है। अब एज़ यूजुअल हम Salt, pepper, Oregano और Chilli flakes इसमें ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर हम इसे भी सौटे कर देंगे और अंत में हम इसमें चीज़ डाल के हमारा ये लेयर प्रिपेयर कर लेंगे। आप देखें ना, हमने ब्रेड को बेल करके थिन स्लाइसेस कर लिए थे, हमारा Pasta रेडी हो गया था। अब हमारा ये वेजीज़ का लेयर रेडी हो गया है, हमारा टोमेटो सॉस भी रेडी है। अब हमारे चारों लेयर्स रेडी हैं, ठीक है। अब इसे बारी आ गई है अब इसकी प्लेटिंग की। अब इसे बेक करना है, उसके लिए हम एक बेकिंग dish लेंगे और उसमें हम पहले Butter से ग्रीस कर लेंगे। बेकिंग dish मैंने लिया है क्योंकि मैं अवन में बना रही हूँ। अगर आपको कढ़ाई में बनाना है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप कढ़ाई में एक कोई भी जो हमारा स्टैंड रहता है ना, जिसमें हम ढोकला बनाते हैं या कोई भी स्टैंड, आप नहीं स्टैंड है तो आप कोई कोई बर्तन को उल्टा करके रख दें और उसमें उससे छोटा एक पैन लेकर के उसमें भी लेयरिंग करके उसमें बना दें और उसमें हल्का सिम करके लगभग उतनी ही टाइम में कढ़ाई में भी आराम से बन जाता है। अब इसमें मैंने सबसे पहले टोमेटो सॉस की लेयरिंग कर दी है। अब एक एक करके हम सारी लेयर्स कर, करते जाएंगे। जैसे भी आपको इच्छा हो, इसका कोई टिपिकल वे नहीं है कि वन बाय वन हमें यही डालना है फर्स्ट में, लेकिन Pasta हमने यूज़ किया है Pasta SHEETS को रिप्लेस करके, तो इसमें मैदा CORNFLOUR हमने यूज़ नहीं किया है। That is why it is very healthy. Bread भी मैंने जो लिया है वो ब्राउन ब्रेड लिया है। तो अपने आप में ये कंप्लीट dish है। इसमें वेजीज़ भी है, सॉस भी है, Pasta भी है और रोटी या ब्रेड आपको जो भी मन है वो भी है। तो everything is there, it's a complete dish. और जितनी भी आपने बड़ी dish ली है उसके हिसाब से आपकी जो ब्रेड की स्लाइसेस की क्वांटिटी है ना, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हर एक जो लेयर हम लगाएंगे उसके बाद हम ये सॉस पुट करते जाएंगे।
आप अपने हिसाब से अगर आपको सॉस की क्वांटिटी ज़्यादा चाहिए, आपको पसंद है तो आप ज़्यादा भी लगा सकते हैं। जैसे आप जिस वे से भी चाहें, अपने टेस्ट के अनुसार आप चीज़ की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, सॉस की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। आप चाहें तो सिर्फ Pasta की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। ये जो वेजीज़ है, वेजीज़ की चॉइसेस भी आपके चॉइस पे डिपेंड करती है। आपके घर में जो भी वेजीज़ आप खाते हैं, अगर आपको कॉर्न पसंद नहीं है या कुछ लोगों को ब्रोकली नहीं पसंद है, मशरूम नहीं पसंद है, तो आप ना डालें। आपको जो भी वेजीज़ पसंद है आप उस हिसाब से डालें। अच्छा, ये मैंने आज अवन में बनाया है। नेक्स्ट टाइम प्रॉमिस करती हूँ कि मैं कढ़ाई में बनाकर आपको दिखाऊंगी और डायरेक्ट पैन पे भी बनाऊंगी, पक्का ना। तो अब हमारी जो आखिरी लेयर है, अब ये स्टार्ट हो रही है। वेजीज़ मैंने डाल दिए। अब ये आखिरी बार मैंने सेकेंड लेयर अब डाल रही हूँ ब्रेड का। फिर से डालूँगी सॉस और फिर से डालूँगी एक बार वेजीज़। वेजीज़ की क्वांटिटी जब आप डालें ना तो थोड़ी सी दबा दें, क्योंकि जब हम बेक करते हैं ना तो वो ऑटोमेटिकली थोड़ा सा गर्म होते होते अपने आप थोड़ा सा इमर्ज आउट हो ही जाता है। और जब तक कि मज़ा नहीं आए, हर तरह चीज़ चीज़ी वेजिटेबल्स, वाइट सॉस तो है नहीं इसमें, क्योंकि हमने मैदा CORNFLOUR बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। Pasta भी जो हमने यूज़ किया था वो भी सूजी वाला Pasta था, इसलिए घर में बना हुआ without maida, without pasta sheets, without cornflour, without white sauce, एकदम ऑथेंटिक सा VEG LASAGNA आप टेस्ट करके देखिएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको लगेगा इतना इजी था, मैंने पहले क्यों नहीं बनाया। अब it is ready to bake. अच्छा हाँ, मैंने ना अवन में रखने से पहले इसमें चीज़ स्लाइसेस लगा दिए थे, जो रिकॉर्ड करना भूल गई थी। अब इसे मैंने अवन में डाल दिया है 180 डिग्रीज़ पे। अब धीरे धीरे ये अपना कलर लेते जाएगा जैसे जैसे बेक होगा। अब ये रेडी है। ओह, क्या मस्त कलर आया ना, मन कर रहा है ऐसे ही खा लें। फटाफट बना लीजिए अब आप। मुझे पूरा विश्वास है कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी, क्योंकि बहुत इजी तरीके से मैंने इसे बनाया है। आप अपनी फीडबैक ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा कमेंट बॉक्स पे, मुझे मोटिवेट करिएगा और मुझे प्लीज़ सपोर्ट करते रहिएगा। Thank you for watching. Till the next video, enjoy cooking and enjoy eating.